वेल्लो गाइज वेलकन टू सफलता एक्स्प्रेश चैनल स्वागत है आप लोग का सफलता एक्स्प्रेश चैनल पे और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मैं आप लोग को हिंदी के बारे में बताने वाला हूं बहुत ही अच्छे जो भी पॉइंट्स होंगे वो सारे दी हैं और सारे मेरे कोर्सें देख सकते हैं related to seated इस्टेट और टीचिंग्जाम से लेटेड चले स्टार्ट कर देते हम लोग जैसा इसमें लिखावा गैस की पहला मतलब भासा किसे बनी होती है बहासा बने होते हैं वाक से और वाक के बने होते हैं आपके उपवाक किसे होते हैं आपके वर्ड या फिर धनी से ठीक है मतलब कि बड़े से छोटे की तरफ हम लोग गये हैं तब यहाँ पे बाइफरकेशन करके यह हमको मिला है या फिर अगर छोटे से बड़े की ओर जाए तो पहले वर्ड छोटे-छोटे जो धनिया होती है वो मिल करके अच्छर ब वाकिका निर्मार करते हैं और वाकिसे फिर हमारी भाशा तयार होती है ठीक है नेक्स जलते हैं पॉइंट पर लिखा हुआ है वर्डों के विवस्थित समूं को वर्ड माला कहते हैं नेक्स्ट है उचारण के अधार पर पैंतालिस वर्ड आपके होते हैं जैसा कि आप वाविस होते हैं नेक्स्ट है कि लेखन के अधार पर बावन वर्ड होते हैं इसमें की तेरा स्वर होते हैं पैंतिस विंजन होते हैं और चार संयुक्त विंजन होते हैं ठीक है संयुक्त विंजन की बात करें तो अभी हम लोग चर्चा करेंगे संयुक्त विंजन की ठीक है यह कुल मिला करके 10 प्लस 3 आपके 13 स्वर होते हैं ठीक है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरह ठीक है तो 10 आपके यह हो गया और री अंग और आहा मिला करके 13 होगा टोटल वेंजन की बात करें तो का वर्ग वाले जैसे काखा गांगा चा यह यह तरीके से यह सारे आपके विंजन होते हैं 17 के विंजन चार यह रा लवा ठीक है अंधा चार होते यह तो यारा लावा फिर उश्व की बात करें तो बहूत इंपोर्टेंट रेसे विचन जैसे छा लिखा हुआ है तो चाप का बनता है जिसमें के इसमें की हलंत लगा हुआ है मतलब आधा का और प्लस खा ठीके खटकोड वाला तो यह मिला करके आपका चाबना देता है छत्री व बात करें तो ता मतलब हलंत इसमें लगा हुआ है आधा ता और प्लस रा तर यह बना लिता है ठीक है फिर इसके बाद हम लोग बात करें ग्या की तो ग्या हमारा बनता है जा प्लस इयां से इसको भी ध्यान रखेगा जा आपका हलंत लगा हुआ है प्लस इयां ठीक है ग्या नेक्स लिखा हुआ है कि विदेशो से आगात्याफिक ग्रहीद धुनिया अर्भी फार्सी पहले अगर बात करें तो अर्भी फार्सी में आपका आ-खा-का-गा-जा-फा जिसमें कि नुकता का प्रयोग किया गया है नुकता मतलब यह नीचे पॉइंट लगाया गया आपका जिसमें कि आ-का-खा-गा-का-प्रयोग अब कम होता है ठीक है पहले यह जाता होता था लेकिन अब क्या होता है अब यह कम होने लगा है फिर इसके बात अंग्रेजी की बात करें तो अंग्रेजी में आ हो गया इसमें ठीक है अंग्रेजी में आ जैसे बोलते हैं ओर्डर ठीक है तो ओ इसमें निकलता है अंग की विंदी नहीं निकलती है येवल ओ चंद्रवा निकलता है वर्डों की गड़ना दो अधार पर करते हैं उचारण और लेखन के अधार पर आप लोगो पता है जैसा कि आप लोग जानते हैं उचारण के अधार पर की गई वर्ड को प्युकत माना जाता है विए फिर नीचे लिखावाया उचारण के अधार पर हिंदी में वरणों की क्ल संख्या कितनी होती है तो 47 होती है 47 जिसमें की दस स्वर है 37 विंजन है ठीके और 35 hindi के मूल विंजन हैं दो आगत विंजन हैं जिसमें की सैंटीस आप की टोटल विंजन हैं जिसमें की 35 हिंदी की मूल विंजन और दो आगत विंजन जिसमें जा और फा जिसमें नुक्ता लगा हुए नीचे वो है नेख शलते हैं तो लेखन के धार पर हिंदी में वर्णों की कुल संख्या जो है पश्पन है इसके अंतरगत ग्याणा मूल स्वर प्लस थे स्मूल विंजन प्लस दो ऊचिप्त विंजन ड्रह और ढहा जाते हैं ढहेगा तो पश्पन के इन तरगत जिसमें ऊपोंस्वर चेदो ब्राइफ़ स्ब्सक्षित विंजन मतलब डh और ढ़ भाड़ा यह दोनों आयोगाह करना इसको भी ध्यान रखेगा और चार सेंक सेंप बताया च्छत्रंग्यास्रा चत्रंग यासरा और कैसे बनते हैं वो भी मैं आप लोगों बता चुगा हूँ प्लस तीन आगत या ग्रहीत विंजन जाफा और आ आ जाते हैं ठीक है तो इसको आप लोग अच्छे से ध्यान रिखेगा लिखेगा हूँ नेक्स हिंदी के वीडयो में ये सभी जितने भी आपके एकजाम हैं जिसने की हिंदी पूछी जाती है तो तो सबमें आपका ये बहुत ही जढ़ा warto है इसको देखते रहे så और मिलते हम लोग, नेक्ट वीडियो में आप लोग लाइक जरूर करते हैं, शेयर करते हैं, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रस कर लें और अनकैडमी से मेरा पूरा भी मेटेरियल पढ़ सकते हैं दिस्किप्शन बॉक्स में में लिंक प्रोइड करा दूँगा आप लोगो, थैंक यू